हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं पंकज अग्रहरी आप लोगों का Agra Hari Academy पर स्वागत करता हूं। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं नाउन के बारे में। तो चलिए हम सबसे पहले नाउन के बारे में कुछ जान लेते हैं। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि नाउन के बारे में हम क्यों पढ़ें। तो हम आप लोगों को ये बताएंगे नाउन के बारे में हमें स्टडी करने की ज़रूरत क्या है। चलिए हम सीखते हैं। सबसे पहले अब तक आप लोग पढ़ते आए होंगे कि नाउन क्या होता है। नाउन बेसिकली नेम होता है। जैसे noun is the name of person, place, thing. जैसे अगर आप कोई कंडीशन है, कंडीशन एंड फीलिंग्स। अब तक आप लोग नाउन की यही डेफिनेशन पढ़ते हुए, हुए आए होंगे कि जैसे अगर कोई व्यक्ति है, व्यक्ति का नाम है, कोई प्लेस है, प्लेस का नाम है, कोई थिंग है, कोई थिंग का नाम है, अगर कोई कंडीशन है उसका नाम है, फीलिंग है उसका नाम है, तो ये सब सारे जो नेम होते हैं वही नाउन कहलाते हैं। लेकिन आज हम कुछ दूसरे तरीके से नाउन को एक्सप्रेस करने वाले हैं। चलिए हम देखते हैं। आप समझिए, आप समझिए जैसे कि कोई बच्चा है, अगर उसका जन्म होता है तो वो कॉमन नाउन होता है क्योंकि वो बच्चा होता है। यहाँ पे समझिए एक बे-, बढ़िया से एग्जाम्पल के साथ समझिए कोई मछली है, हम अक्सर मछली का एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। समझिए कोई मछली है, अब इस मछली को जब हिंदी इंडिया वालों ने देखा तो इसको नाम दिया क्या, मछली। और इसको जब किसी अंग्रेज ने देखा उसने कह दिया भाई ये फिश है, दिस इज फिश। तो उसने इसको क्या नाम दिया, फिश। तब उसने क्या नाम दिया, इसने, इन्होंने मछली नाम दी, इन्होंने फिश नाम दिया, तो इन्होंने केवल नाम दिया, एक कॉमन थिंग हो गई ना, मछली का नाम है, ये फिश है। अब जैसे कोई बच्चा है, उसका अगर जन्म हो रहा है तो स्टार्टिंग में उसका कोई अपना नाम तो होगा नहीं, वो तो एक बच्चा होगा साधारण सा। तो ये किस नाउन की कैटेगरी में आएगा, कॉमन नाउन। यानी कि दुनिया में कोई भी चीज़ जिसका कोई आइडेंटिफिकेशन नहीं है, कोई प्रॉपर आइडेंटिफिकेशन नहीं है, तो कॉमन नाउन की कैटेगरी में जाता है। जैसे हमने कहा बॉयज़, अब ये जो बॉय है, इस बॉय में आप लोग देखेंगे किसी पर्टिकुलर बॉय की बात नहीं की गई, इसमें सारे लड़के हो रहे हैं, दुनिया के जितने भी लड़के हैं सारे लड़के इसी कैटेगरी में आ रहे हैं। हमने कहा गर्ल, ये गर्ल भी कॉमन नाउन की कैटेगरी में आ रहा है। तो यहाँ से नाउन का जन्म होता है, एक कॉमन नाउन है, यानी कि दुनिया की कोई भी चीज़ जिसे आप लोग देखते हैं जिसका कोई पर्टिकुलर आइडेंटिफिकेशन नहीं होता है वो कॉमन नाउन कहलाता है, ठीक है। अब जैसे एक कॉमन नाउन है, ये भी कॉमन नाउन है, सारी कॉमन नाउन है। जैसे हमने टीचर की बात करी, टीचर भी हमारा कॉमन नाउन होता है। कैसा नाउन होता है, कॉमन नाउन होता है। फिर हमने स्टूडेंट्स की बात करी, स्टूडेंट्स भी कॉमन नाउन होते हैं।
अब समझिए, जैसे आप यहाँ से लीजिए, जैसे कोई बच्चा है, उस बच्चे का जन्म हुआ, तो जन्म के बाद बच्चे का नामकरण वगैरह होता है, क्यों? ताकि उसको हम लोगों के बीच से पहचान सकें। अब समझिए कोई बच्चा है, कोई बच्चा है, उसका नाम हो गया, उसका नामकरण किया गया, उसका नाम कर दिया गया है, मान लीजिए राम हो गया। कोई दूसरा बच्चा है, इसका नामकरण किया गया है, श्याम हो गया। एक अलग सा बच्चा है, इसका नामकरण किया गया तो मोहन हो गया। अब यहाँ से आप समझिए कि पहले ये जो बच्चे थे, ये जो लड़के थे, ये कॉमन नाउन थे, लेकिन जब इसका नामकरण कर दिया गया तो ये राम हो गया, राम लड़का, श्याम लड़का, ये मोहन लड़का, तो यानी कि बॉय क्या था, कॉमन नाउन था। जब हमने कॉमन नाउन का एक पर्टिकुलर नेम दिया, जब हमने कॉमन नाउन को एक पर्टिकुलर नेम दिया तो क्या हो गया, वो प्रॉपर नाउन हो गया। कौन सा नाउन हो गया, प्रॉपर। अब जैसे हमने कहा ए लड़का है, ए राम है, ए राम है, ए श्याम है, ए मोहन है, जब हमने इसको नाम दिया राम, ए राम है, तो राम की आइडेंटिफिकेशन हो गई कि ये राम है, तो हमने इसको कौन सा नाम कर दिया हमने, फिर इसको हमने प्रॉपर नाउन नाम दिया। अब समझिए, जैसे कोई बैलों के नाम होते हैं, ऑक्स जो होता है ऑक्सों के नाम होते हैं, समझिए कोई ऑक्स है, जब हम ऑक्स का नाम ले रहे हैं तो आपको जितने भी बैल होंगे सारे बैल आपके दिमाग में उसके बैलों के चित्र बन रहे होंगे। लेकिन अगर हमने कहा बहुत सारे हमारे पास बैल हैं, बहुत सारे बैल हैं, उनमें से हमने किसी बैल का नाम हीरा दे दिया, बैलों के नाम अक्सर आप लोग हीरा मोती देखते होंगे, तो हीरा मोती हो गया, ये बैलों की जोड़ी है, समझिए ये बैल है, ये बैल है। तो यहाँ से क्या हुआ, ये ऑक्स कॉमन नाउन था। कौन सा नाउन था, कॉमन नाउन का, कॉमन नाउन था। यहाँ जब हमने इसको नाम दिया तो अब ये जो बैल थे इनका एक पर्टिकुलर नेम हो गया, हीरा मोती। तो अब ये कौन सा नाउन हो गया, प्रॉपर नाउन। कौन सा नाउन हो गया, प्रॉपर नाउन। यहाँ से कौन सा नाउन हो गया, प्रॉपर नाउन। अब जैसे हम स्कूल की बात करें, आप लोग देखते होंगे हमने जैसे स्कूल का नाम लिया, आप लोगों के दिमाग में बहुत सारे स्कूल बन गए होंगे। तो स्कूल किसी पर्टिकुलर स्कूल की बात नहीं हो रही यहाँ पे, यहाँ पे सारे स्कूलों की बात हो रही है, कोई भी सब स्कूल हो सकता है। लेकिन जैसे हमने किसी स्कूल का नाम दिया, समझिए हमने किसी स्कूल का नाम ले लिया पी आर आई सी। अब एक पर्टिकुलर स्कूल का नाम हो गया ये, ये कोई स्कूल है, ये स्कूल की कैटेगरी में आता है, तो स्कूल तो हमारा कॉमन नाउन हो गया यहाँ से।
लेकिन अब इस स्कूल का जो हमने नाम दिया, ए स्कूल प्रॉपर नाउन हो गया। कैसा नाउन हो गया? प्रॉपर नाउन। फिर समझिए, अब जैसे हमने किसी टीचर का नाम लिया, बहुत सारे टीचर हैं, अब ये टीचर किस कैटेगरी के अंतर्गत जाएगा? कॉमन नाउन। लेकिन अगर हमने किसी टीचर का नाम ले लिया, किसी गुरु का नाम लिया, तो हमने द्रोणा ले लिया, द्रोणाचार्य, भीष्म पितामह, तो एक किस कैटेगरी में चले गए? इनकी कैटेगरी अब प्रॉपर नाउन की हो गई, क्योंकि अब ये जो टीचर थे इनमें से हमने कुछ पर्टिकुलर टीचर के नाम लिखे और ये जो पर्टिकुलर टीचर हैं अब ये प्रॉपर नाउन की कैटेगरी में आएंगे, ठीक है, ये प्रॉपर नाउन की कैटेगरी में आएंगे। फिर से समझिए आप लोग, अब ये जो भी प्रॉपर नाउन है समझिए, अब जैसे जो व्यक्ति हैं, जो लोग हैं, जो भी जीवित प्राणी होता है वो हमेशा अपने समुदाय में रहता है, अपनी कम्युनिटी में रहता है। अब अगर कई सारे लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं, अब वे एक कम्युनिटी में रहना शुरू किए, मान लीजिए मोहन है, राम है, श्याम है, इन्होंने एक सोसाइटी में रहना शुरू कर दिया, तब ये लोग आपस में एक साथ रहेंगे, ठीक है, कैसे रहेंगे? आपस में साथ रहेंगे, तो इनका एक कलेक्शन बन जाएगा। इनका क्या बनेगा? एक कलेक्शन। और इनका जो कलेक्शन होगा उसे हम कलेक्टिव नाउन दे देते हैं नाम। उसे हम कौन सा नाउन का नाम दे देते हैं? कलेक्टिव नाउन। उसे हमने नाम दिया कलेक्टिव नाउन। अब ये जो ऑक्स हैं, ये भी बहुत सारे ऑक्स होंगे, तो जब ऑक्स एक कलेक्शन में रहना स्टार्ट कर देंगे तो इन्हें हम क्या कहेंगे? कलेक्टिव नाउन। इन्हें हम कहेंगे कलेक्टिव नाउन। अब जो कलेक्शन होगा फिशेस का तो भी कलेक्टिव नाउन के अंतर्गत जाएगा। ऐसे बहुत सारे अगर जो नाउन है, जो कॉमन नाउन है, जो प्रॉपर नाउन है, जब एक कलेक्शन में रहना स्टार्ट कर देते हैं, जब ये लोग कलेक्शन में रहते हैं तो इसे हम कलेक्टिव नाउन कहते हैं। कौन सा नाउन कहते हैं? कलेक्टिव नाउन। चलिए यहाँ से हमने कलेक्टिव नाउन की डेफिनेशन को समझा। सबसे पहले हम डेफिनेशन को एक बार समराइज कर देते हैं। अब हम डेफिनेशन को एक बार समराइज करेंगे, उसके बाद आगे चलेंगे।
जैसे कोई भी चीज़ है, अगर उसका कोई प्रॉपर नेम नहीं है, आप जो भी चीज़ देखते हैं वो सारी हमारी कॉमन नाउन होती हैं, जब तक उनका कोई पर्टिकुलर आइडेंटिफिकेशन नहीं होता है। ठीक है, अब हमने बात कही, सबसे पहले कॉमन नाउन की हमने बात करी थी। अब एग्जाम्पल अगर हम लें, हमने स्टूडेंट्स लिया, स्टूडेंट्स हमारा कैसा नाउन है? कॉमन नाउन, क्योंकि इसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे और मैं किसी स्टूडेंट को नहीं बुला रहा हूं, तो इसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं। अब हमारे स्टूडेंट के बीच में समझ लीजिए बहुत सारे लड़के हैं, राम हो गया, श्याम हो गया, मोहन हो गया, ये हमारे स्टूडेंट हैं। तो इनके जो ग्रुप को हम कलेक्शन कह देते हैं। इनके ग्रुप को हम कलेक्शन कह देते हैं। अब एक कॉमन नाउन हो गया, एक पूरा कलेक्शन हो गया। अब अगर इसमें से हम किसी पर्टिकुलर बंदे को बुलाएं राम, तो राम क्या है? Proper noun. Shyam proper noun, Mohan proper noun. या जैसे हमारे पास हमने वेजिटेबल नाम लिया, वेजिटेबल क्या है? कॉमन नाउन है। वेजिटेबल क्या है? कॉमन नाउन है। अब वेजिटेबल के अंदर हमने बहुत सारे वेजिटेबल के नाम लिखे, जैसे हमने अब वेजिटेबल को नाम देना शुरू किया। ये हमारे पास रेडिश है, कलीफ्लावर है। अब मैं नाम दे रहा हूं तो ये क्या हो रहे हैं? वेजिटेबल के नाम दिए हमने, तो ये नाउन के अंतर्गत जाएंगे, ये भी नाउन हो गया। चलिए अब हम और एग्जाम्पल देखते हैं। अब प्रॉपर नाउन, हमने कॉमन नाउन के बारे में जाना। प्रॉपर नाउन जब कोई पर्टिकुलर नेम होता है तो प्रॉपर नाउन होता है। जैसे हमने कोई भी नाम ले लिया, कोई भी पुस्तक है, उस पुस्तक के बीच से, जैसे हमारे पास बहुत सारी पुस्तकें होती हैं तो उन पुस्तक में से अगर हम कोई नाम ले रहे हैं पुस्तक का, जैसे रामायण हो गया, गीता हो गया, महापुराण हो गया, या कुछ और भी इस तरह से, तो जो नाम होता है, जैसे अगर पुस्तक है तो वो हमारी कलेक्शन है। पुस्तक क्या है? पुस्तक एक कॉमन नाउन है, और उसमें से अगर किसी विशेष पुस्तक को उठा रहे हैं, उसका कोई नाम है, तो प्रॉपर नाउन होता है। इस तरह से हमने प्रॉपर नाउन के बारे में जाना, हमने कलेक्टिव नाउन के बारे में जाना, हमने कॉमन नाउन के बारे में जाना। अब देखिए, हमने यहाँ पे फिश का फिगर बनाया था, आप लोगों ने देखा होगा। इस फिक्स के, इस फिश के फिगर से आप समझिए, आप लोगों को पता होगा ये जो फिश बनती है ये किस लिए बनती है? काटने के लिए। आप इसको काट दो, इस फिश को आप काट दो। समझ लीजिए आपके बीच से कोई गया, इस फिश लेने गया, तो आप लोग इसे कैसे लोगे? नाप करके लोगे, तोल करके ले लोगे। ऐसी चीज़ें जिन्हें हम नाप करके लेते हैं, जिन्हें हम तोल करके लेते हैं, जिन्हें हम गिन करके लेते हैं, ऐसी चीज़ें मटेरियल नाउन कहलाती हैं। कैसी नाउन कहलाती हैं? Material noun. अब हम इसको लेकर के आए, ये तो मटेरियल नाउन हो गया। हमने इसे एक प्लेट में रखा, अब ये मैटर, मैटर के, मैटर के फॉर्म में हो गया है, ये मटेरियल नाउन हो गया, ठीक है। मटेरियल नाउन के अंतर्गत बहुत सारी चीज़ें आती हैं। जो भी चीज़ें आप देखते हैं जिनसे कुछ बनाई जाती है, जिन्हें हम नाप करके लेते हैं, जिन्हें हम तोल करके लेते हैं, या फिर जिन्हें हम गिन कर काउंट करके लेते हैं, ऐसी चीज़ें मटेरियल नाउन के अंतर्गत आती हैं। जैसे आप लोग ले लीजिए, जैसे हमें मकान बनाना होता है तो हम मकान बनाने के लिए ईंट लेते हैं, बालू लेते हैं, सीमेंट लेते हैं, मोरंग लेते हैं, या और भी बहुत सारी चीज़ें लेते हैं। जो भी चीज़ें, जिन चीज़ों से किसी चीज़ का निर्माण होता है, वह चीज़ें मटेरियल नाउन के अंतर्गत आती हैं। अब इस तरह से इसको जब हमने कट किया तो ये मटेरियल नाउन हो गया। अब समझिए, जब इस चीज़ को हम गैस पे रखते हैं और इसको पका लेते हैं तो इसकी जो खुशबू आती है, इसकी जो महक आती है, या फिर खाने के बाद जब हम लोग खाते हैं तो कहते हैं बड़ा मज़ा आया ना, तो इस तरह की हमारी जो फीलिंग्स होती है, हमारे जो एक्सप्रेशन होते हैं, जो हमारा टेस्ट, हमें स्वाद मिलता है, उसे हम कौन सा नाउन कहते हैं? अबस्ट्रैक्ट नाउन। यानी कि ये हमारे भाव होते हैं, अबस्ट्रैक्ट नाउन, ठीक है। इसे हम कौन सा नाउन कहते हैं? इसे हम अबस्ट्रैक्ट नाउन कहते हैं। अब अबस्ट्रैक्ट नाउन जैसे जो, जो भी हमारी फीलिंग्स होती हैं, जितनी भी हमारी फीलिंग्स होती हैं, वो किस नाउन के अंतर्गत आती हैं? अबस्ट्रैक्ट नाउन के अंतर्गत आती हैं। तो अबस्ट्रैक्ट नाउन्स के अंतर्गत आती है। अब जैसे अगर अबस्ट्रैक्ट नाउन के एग्जाम्पल को देखें, जैसे हम सूंघते हैं, जो हमारी सूंघने की क्षमता होती है, जब हम सूंघते हैं तो हमें क्या, जब हम सूंघते हैं तो हमें कुछ दिखाई देता है, उसको नहीं दिखाई देता। यानी कि ऐसी चीज़ें जिन्हें हम ना तो छू सकते हैं ना तो देख सकते हैं, केवल उसको अनुभव कर सकते हैं, ऐसी चीज़ें हमारी फीलिंग्स होती हैं, और जो फीलिंग्स होती हैं वो अबस्ट्रैक्ट नाउन के अंतर्गत जाती हैं। ठीक है, अब चलिए, अब हमने देखा प्रॉपर नाउन क्या होता है, कॉमन नाउन क्या होता है, कलेक्टिव नाउन क्या होता है। इस तरह से हमने अबस्ट्रैक्ट नाउन के बारे में जाना, हमने मटेरियल नाउन के बारे में जाना। अब कल की क्लास में हम लोग ये जो हमने टाइप्स पढ़े इनके बारे में थोड़ा और डिटेल में पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।